नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप लोगों का The Study Line में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि मैं अभी जो है आप लोगों को लुसेंट का 1000 क्वेश्चंस कराने वाला हूं। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था, ये पार्ट टू है, पार्ट वन मैंने पहले ही अपलोड किया है। अगर नहीं देखे तो मेरे प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे लुसेंट जीके नाम करके एक प्लेलिस्ट होगा, वहाँ पे आप पूरा जो है लुसेंट का वीडियो देख सकते हैं। ये आज हम लोग पार्ट टू करने वाले हैं, तो इस वीडियो को अंत तक देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशंस रहेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पे जो है हम लोग आगे बढ़ाते हुए पहला क्वेश्चन देखते हैं कि बैरोमीटर के पठन में तेजी से गिरावट किस बात का सूचक है। बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा तूफान का। जब भी फ्रेंड्स बैरोमीटर के पठन में अगर अचानक से जो गिरावट आ जाती है तो इसका मतलब होता है कि तूफान आने की सूचना मिल जाती है, ठीक है, कि ये जो है तूफान आने वाली है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि भारतीय मरुस्थल का नाम क्या है। तो जैसे कि आप लोग जानते होंगे थार मरुस्थल जो भारतीय मरुस्थल का एक नाम है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य किस राज्य में है। तो ये असम में है, ठीक है। काजीरंगा जो है राष्ट्रीय अभ्यारण्य जो है ये असम में है और असम की राजधानी का नाम क्या है तो दिसपुर है, ठीक है। असम की राजधानी का नाम दिसपुर है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि पृथ्वी, ठीक है, पृथ्वी अपनी धुरी पर किस दिशा में घूमती है। तो एक बात आप लोग जान लीजिए कि पृथ्वी जो है हमेशा उल्टी घूमती है, पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है, ठीक है, पश्चिम से पूर्व की ओर, ना कि पूर्व से पश्चिम की ओर। एक बात ध्यान रखिएगा, इस बात को हमेशा ध्यान में रखिएगा, बहुत से बच्चे गलती करके आते हैं, ठीक है। इसलिए पृथ्वी जो है हमेशा धुरी पर जो है उल्टा घूमते हैं, पश्चिम से पूर्व की ओर, ठीक है, पश्चिम से पूर्व की ओर घूमते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगला है कि उज्जैन किस नदी के किनारे बसा है। तो उज्जैन जो है फ्रेंड्स शिप्रा नदी के किनारे बसा है, ठीक है, उज्जैन शिप्रा नदी के किनारे बसा है। अगला है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु बिजली की सबसे अधिक सुचालक होती है। बिल्कुल चांदी। चांदी जो है फ्रेंड्स, चांदी में बिजली का जो प्रभाव होता है बहुत ही अच्छा होता है, ठीक है, बहुत ही अच्छा जो है दमदार होता है, ठीक है। इसलिए जो है धातु जो होता है फ्रेंड्स बिजली के लिए सबसे अच्छा वो चांदी होता है, ठीक है, चांदी से बेटर कोई नहीं होता है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है, तो मीथेन पाया जाता है, ठीक है। गोबर गैस में जो है मीथेन पाया जाता है, यानी कि सी एच फोर पाया जाता है, ठीक है। चलिए अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला है कि स्वतंत्रता मेरे जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूंगा, किसने कहा था? बिल्कुल ये जो है लोकमान्य तिलक ने कहा था, ठीक है, बाल गंगाधर तिलक ने कहा था, ठीक है। स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और इसे मैं लेकर रहूंगा, ठीक है, बाल गंगाधर तिलक ने कहा था, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव कितनी अवधि के लिए किया जाता है, तो ये इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स छः वर्ष, ठीक है, छः वर्ष एक सौ तेरह, ठीक है, छः वर्ष के लिए, ठीक है। अब अब एक सौ तेरह नंबर का क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स। अगला देखिए फ्रेंड्स कि हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है, तो देवनागरी लिपि, ठीक है। अगर आप लोग किसी एग्जाम में बैठते होंगे फ्रेंड्स तो आप लोग जो है अगर हिंदी में लिखते होंगे तो वहाँ पे आप लोगों को लिपि नाम करके आता होगा, लिपि कौन सी लिपि में लिखनी है, तो आप लोग देवनागरी लिखते होगे। अगर आप लोग इंग्लिश में लिखोगे तो वहाँ पे रोमन लिखते होगे, ठीक है। तो हिंदी जो भाषा की जो लिपि कौन सी है, तो देवनागरी है, ठीक है।
और मैं आप लोगों को बता दूं फ्रेंड्स कि राज्यसभा के सदस्य को बनने के लिए जो है आपका मिनिमम एज जो होना चाहिए, जो सबसे कम एज है वो तीस ईयर है, ठीक है, तीस ईयर है। और प्रधानमंत्री की बात की जाए तो प्रधानमंत्री के लिए पच्चीस ईयर है, ठीक है, और राष्ट्रपति के लिए पैंतीस वर्ष है, ठीक है, याद रखिएगा राष्ट्रपति के लिए पैंतीस वर्ष, पच्चीस वर्ष जो है प्रधानमंत्री के लिए, और राज्यसभा के सदस्य होने के लिए तीस वर्ष होना चाहिए। जैसा कि आप लोगों आप लोगों को पता होगा कि अभी जो है राष्ट्रपति जो है रामनाथ कोविंद जी है और प्रधानमंत्री जो है नरेंद्र मोदी है मोदी है जो एक बार फिर से जो है बने हैं, ठीक है। तो आप लोग याद रखिएगा फोर्टीन नंबर के जो है फोर्टीन नंबर के जो है ये दोनों हैं, राष्ट्रपति भी और प्रधानमंत्री भी, ठीक है, ये भी कभी कभी पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो चलिए अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला क्या है कि हमारी आकाशगंगा का नाम क्या है? तो हमारी जो आकाशगंगा का नाम है फ्रेंड्स वो जो है मिल्की वे है, ठीक है। इसको अलग से क्या कहा जाता है, दुग्ध मेलखा भी कहा जाता है, मेखला भी कहा जाता है, ठीक है। ऐसे मिल्की वे ज़्यादा प्रचलित है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र कौन सा था? तो उदंत मार्तंड जो था हिंदी भाषा का सबसे पहला समाचार पत्र था, ठीक है। अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला है तुलसीदास तुलसीदास कृत जो है रामचरितमानस हिंदी भाषा की किस बोली में लिखी गई है? तो अवधी भाषा में लिखी गई है, ठीक है, अवधी भाषा में जो है रामचरितमानस लिखी गई है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि हरियाणा के जो राज्य कवि है कौन कहलाते हैं? तो हरियाणा के जो राज्य कवि है वो उदय भानु हंस कहलाते हैं, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला है फ्रेंड्स कि आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब और कहाँ हुई थी? तो आधुनिक ओलंपिक खेलों की जो शुरुआत हुई थी सबसे पहले एथेंस में हुआ था, ठीक है, एथेंस में हुआ था। एथेंस कहाँ है फ्रेंड्स? यूनान में है और अठारह सौ छियानवे में हुई थी, ठीक है, याद रखिएगा इसे। अगला है फ्रेंड्स कि भारत ने किस खेल में ओलंपिक खेलों में आठ बार स्वर्ण पदक जीता है? तो हॉकी में, ठीक है, जो है ये आठ बार जो है स्वर्ण पदक जीता है ओलंपिक खेलों में, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि भारत ने आखिरी बार हॉकी में स्वर्ण पदक कहाँ और कब जीता था? तो भारत में ने जो है आखिरी बार जो है हॉकी में स्वर्ण पदक 1980 में मास्को में जीता था, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों के बाद होता है? तो चार वर्ष के बाद जो है ओलंपिक खेल का जो है आयोजन किया जाता है। अगला है फ्रेंड्स कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय जो है लुसान में स्थित है। लुसान कहाँ है फ्रेंड्स? तो स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। चलिए अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला है कि सन 2012 में ओलंपिक खेल कहाँ हुए थे? तो लंदन में हुए थे, ठीक है, 2012 में ओलंपिक खेल। अगला है फ्रेंड्स, ओलंपिक खेल का जो है ध्वज में कितने गोले होते हैं? तो पाँच गोले होते हैं। अगला है फ्रेंड्स, एक ओलंपिक में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीतने वाला खिलाड़ी कौन है? तो माइकल जो है फेल्प्स, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि सन 2020 में ओलंपिक खेल कहाँ होंगे? तो टोक्यो में होंगे और टोक्यो जापान की राजधानी है, ठीक है। चलिए अगला देखिए, सन 2012 में ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीतने वाली साइना नेहवाल का संबंध किस खेल से है? तो साइना नेहवाल का संबंध जो है बैडमिंटन से है, ठीक है। साइना साइना नेहवाल जो है बैडमिंटन खेलते हैं, ठीक है।
अगला फ्रेंड्स कि भारत ने ओलंपिक खेलों में पहली बार किस वर्ष भाग लिया था? तो ओलंपिक खेलों में भारत ने पहली बार 1900 में भाग लिया था, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो कर्णम मल्लेश्वरी, याद रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है। एक बार मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ कि ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन थी? तो कर्णम मल्लेश्वरी, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, अगला है बैक टू द वेद, ठीक है, यानी कि वेदों की ओर लौटो, ठीक है, का नारा किसने दिया था? तो महर्षि दयानंद ने दिया था, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि प्रसिद्ध जो झंडा गीत है फ्रेंड्स कि झंडा ऊंचा रहे हमारा, हम लोग जो है गाते रहते हैं हमेशा स्वतंत्रता दिवस पे, गणतंत्र दिवस पे गाते रहते हैं कि झंडा ऊंचा रहे हमारा, की रचना किसने की थी? तो श्यामलाल गुप्त पार्षद ने इसकी रचना की थी, ठीक है। झंडा गीत को, झंडा गीत कौन सा है फ्रेंड्स? झंडा ऊंचा रहे हमारा, ठीक है, ये जो है झंडा गीत है और इनकी रचना श्यामलाल गुप्त पार्षद ने की थी, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला है फ्रेंड्स, <clears throat> अगला है कि पशुओं में मिल्क फीवर बीमारी किसकी कमी के कारण होती है? तो कैल्शियम की कमी जब पशुओं में हो जाती है तो पशुओं में जो है फ्रेंड्स मिल्क फीवर जो है बीमारी होती है। अगला है फ्रेंड्स कि मानव शरीर के किस अंग द्वारा यूरिया को रक्त से फिल्टर किया जाता है? तो गुर्दे के द्वारा, ठीक है, गुर्दे के द्वारा जो है मानव शरीर के, कि, मानव शरीर के द्वारा जो है यूरिया को रक्त, रक्त से फिल्टर किया जाता है, ठीक है, गुर्दे के द्वारा। अगला फ्रेंड्स, किस एकमात्र भारतीय को एक, एक को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला है? तो किस एकमात्र भारतीय को? तो उसका नाम है अमर्त्य सेन, ठीक है, अमर्त्य सेन को जो है वो एकमात्र ऐसे अर्थशास्त्री हैं जिनको नोबेल पुरस्कार मिला है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, भारत रत्न उस्ताद बिस्मिल्लाह खां जो थे वो किस वाद्य यंत्र के वादन में विख्यात रहे हैं? तो शहनाई वादन में थे, ठीक है, बिस्मिल्लाह खां, याद रखिएगा, ये पूछा जाता है कि बिस्मिल्लाह खां का संबंध किससे था? तो शहनाई से था, ठीक है। अगला फ्रेंड्स कि भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? तो सी राजगोपालाचारी। फ्रेंड्स मैंने जो है आज ही मैंने इस वीडियो को अपलोड किया है, ट्रिक से बताया है कि जो है भारत के गवर्नर के बारे में मैंने बताया है, तो आप लोग जा करके जरूर इस वीडियो को देखिए, क्या कि वहाँ पे से एक क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में गवर्नर से संबंधित, ठीक है। मैंने ट्रिक से करा रखा है, तो आप लोग जाइए प्लेलिस्ट में और वहाँ डाल, वहाँ लिखा होगा ऑल जो है इंपॉर्टेंट जीके, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, यहाँ पे भिलाई इस्पात संयंत्र का निर्माण किस देश के सहयोग से किया गया था? तो रूस के सहयोग से जो है भिलाई वाला हुआ था, ठीक है। अगला फ्रेंड्स कि उत्तरी ध्रुव में भारत के अनुसंधान केंद्र का नाम क्या है? हिमाद्री, ठीक है, ये पूछा जाता है, ये बार बार पूछा जाता है कि उत्तरी ध्रुव में भारत के अनुसंधान केंद्र का नाम क्या है? तो हिमाद्री, ठीक है। अगला फ्रेंड्स, विश्व में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो जुंको तबेई थी, ठीक, ठीक है फ्रेंड्स, वो जापान की थी, ठीक है, वही जो है माउंट एवरेस्ट में प्रथम महिला चढ़ने वाली बनी थी विश्व में, ठीक है, जुंको तबेई, ठीक है, जो कि जापान की थी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
आगे फ्रेंड्स कि पीलिया किस अंग का रोग है? तो पीलिया जो है फ्रेंड्स यकृत या लीवर का जो है एक रोग होता है पीलिया नाम का, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, द्रव सभी दिशाओं में समान दाब पारित करता है, यह कथन किस नियम से संबंधित है? तो पास्कल ने इस नियम को दिया था, ठीक है, पास्कल ने इस नियम को दिया था कि द्रव जो है सभी दिशाओं में समान दाब पारित करता है, ठीक है। अगला फ्रेंड्स कि क्लोरोफिल का खनिज घटक क्या है? तो क्लोरोफिल का जो खनिज घटक है फ्रेंड्स वो है मैग्नीशियम, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, एलपीजी गैस में क्या होता है? तो ब्यूटेन होता है, साथ में प्रोपेन भी होता है, ठीक है। तो अधिकतर जो है ब्यूटेन होता है, इसलिए ब्यूटेन का नाम अधिक होता है, ठीक है फ्रेंड्स। कहीं कहीं पे आपको दोनों देखने को मिलेगा, ब्यूटेन और प्रोपेन, ठीक है, तो दोनों याद रखिएगा। अगला है फ्रेंड्स, किसने सर्वप्रथम अशोक के अभिलेखों को पढ़ा था? तो जेम्स प्रिंसेप ने जो है सर्वप्रथम अशोक के अभिलेखों को पढ़ा था, जेम्स प्रिंसेप ने, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, किस बौद्ध भिक्षु के प्रभाव में अशोक ने बौद्ध धर्म ग्रहण किया था? तो उपगुप्त के जो है प्रभाव में, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, कौन सा मुगल बादशाह अशिक्षित था? अकबर। अकबर जो था फ्रेंड्स वह एकमात्र ऐसा मुगल बादशाह था जो कि अशिक्षित था। और आप लोगों को बताना फ्रेंड्स, अकबर किसका बेटा था, ठीक है, अकबर किसका बेटा था आप लोगों को बताना है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में जल्दी से जाइए और कमेंट करके बताइए कि अकबर जो है किसका बेटा था। देखते हैं आप लोगों को इस हिस्ट्री के बारे में कितना नॉलेज है। अगला है फ्रेंड्स कि अमृतसर शहर की स्थापना किसने की थी? तो अमृतसर की जो शहर की स्थापना की थी फ्रेंड्स वो गुरु रामदास ने की थी, ठीक है। गुरु राम रामदास ने जो है अमृतसर शहर की स्थापना की थी। अगला फ्रेंड्स, गदर पार्टी का संस्थापक कौन था? तो गदर पार्टी का संस्थापक था लाला ला, लाला हरदयाल, ठीक है। अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला है सिख इतिहास का इतिहास में लंगर प्रथा किसने शुरू की? तो सिख इतिहास में जो है फ्रेंड्स लंगर प्रथा को गुरु अंगदेव ने जो है शुरू की थी, ठीक है। अगला फ्रेंड्स कि सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो ऋग्वेद, ठीक है। ऋग्वेद जो है सबसे प्राचीन वेद है। ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ये चार प्रकार के वेद हैं जिसमें से सबसे प्राचीन है ऋग्वेद, ठीक है। और अथर्ववेद की जो रचना की थी फ्रेंड्स महर्षि अथर्वा द्वारा की गई थी, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, किस सुल्तान ने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित किया था? मोहम्मद बिन तुगलक ने। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये बार बार पूछा जाता है, तो इसको आप कंठस्थ याद कर लीजिए कि किस सुल्तान ने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित कर लिया था। तो दौलताबाद को मोहम्मद बिन तुगलक ने किया था, ठीक है। इसे मत भूलिएगा फ्रेंड्स, ये पूछा जाता है बार बार, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगला है कि प्रथम पंचवर्षीय योजना कब प्रारंभ हुई थी? तो उन्नीस सौ इक्यावन में। ये भी मैंने आप लोगों को करा दिया है पंचवर्षीय योजना संबंधित, ठीक है, बहुत अच्छे से कराया है, ठीक है, आप लोग जाके एक बार चेक कर लीजिए, देख लीजिए, ठीक है। अगला फ्रेंड्स कि चीनी यात्री ह्वेन सॉन्ग ने किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया? तो ह्वेन सॉन्ग जो फ्रेंड्स चीन का यात्री था, ठीक है, जो हर्षवर्धन के शासनकाल में आया था ह्वेन सॉन्ग, उन्होंने जो है नालंदा में जो अध्ययन किया था, ठीक है, इसे भी याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं।
आगे फ्रेंड्स कि कौन सा रक्त समूह सर्वदाता रक्त समूह कहलाता है? तो वो जो है फ्रेंड्स वो ऐसा ब्लड होता है फ्रेंड्स, ठीक है, जो कि सबको डोनेट कर सकता है, ठीक है। और ए भी एक ऐसा रक्त समूह होता है जो सबका एक्सेप्ट कर सकता है, ठीक है। तो याद रखिएगा सर्वदाता में आ जाएगा ये ओ और सर्वग्राही में ए भी, ठीक है। ये दोनों को याद रखिएगा, दोनों पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है। अगला फ्रेंड्स, मनुष्य के शरीर में कितनी हड्डियां होती है? तो 206, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। सूर्य के प्रकाश में कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? तो सूर्य के प्रकाश से विटामिन डी जो है प्राप्त होता है। अगला है, मादा एनाफ्लीज मच्छर के काटने से कौन सा रोग होता है? तो मलेरिया होता है, बिल्कुल। अगला फ्रेंड्स, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? तो अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने टेलीफोन का आविष्कार किया था। अगला फ्रेंड्स, प्रकाश की गति कितनी होती है? तो प्रकाश की गति जो होती है वो होती है इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकेंड होता है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है, ये सबसे पहले किसने बताया था? तो पृथ्वी जो सूर्य का चक्कर लगाती है सबसे पहले ये केपलर ने कहा था, ठीक है, सॉरी कॉपरनिक्स ने कहा था, ठीक है। कॉपरनिक्स ने जो है इसे कहा था पृथ्वी जो है सूर्य का चक्कर लगाती है, ठीक है। और हम लोगों को क्या लगता है फ्रेंड्स, हम लोगों को क्या आवाज़ लगता है कि पृथ्वी एक ही जगह है और इसके चारों ओर जो है सूर्य जो चक्कर लगाता है, लेकिन ऐसा नहीं है फ्रेंड्स, सूर्य ही स्थिर है जबकि पृथ्वी जो है चारों ओर चक्कर लगाते रहती है। और आप लोगों को बताया गया है ऊपर में ही कि पृथ्वी जो है पश्चिम से पूर्व की ओर चक्कर लगाता है। जब पश्चिम से पूर्व की ओर चक्कर लगाता है तो सूर्य इधर जाते हुए दिखाई प्रतीत होता है, इधर से, ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला क्या है कि प्रकाश वर्ष का संबंध किससे है? तो खगोलीय दूरी से है, यानी कि दूरी का मापन जो है प्रकाश वर्ष भी होता है और दूरी का सबसे बड़ा मापक जो होता है वो पार्शिक होता है, ठीक है। पार्शिक जो होता है दूरी का सबसे बड़ा मात्रक होता है। और आप लोगों को पता होना चाहिए फ्रेंड्स, एक प्रकाश वर्ष बराबर दूरी क्या होता है फ्रेंड्स, एक प्रकाश वर्ष बराबर आप लोग जानते होंगे, ठीक है, अच्छे से। अगला है फ्रेंड्स, स्वर्ण मंदिर कहाँ स्थित है? तो अमृतसर में स्थित है, ये बिल्कुल आसान है। चार मीनार कहाँ स्थित है? हैदराबाद में, याद रखिएगा, चार मीनार हैदराबाद में स्थित है। कुतुब मीनार कहाँ स्थित है? तो दिल्ली में स्थित है। गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? तो मुंबई में स्थित है। इंडिया गेट कहाँ है? तो दिल्ली में। और ताजमहल कहाँ है? आगरा में। ये ताजमहल फ्रेंड्स, ठीक है, बहुत से लोगों को क्या पता रहता है कि ताजमहल दिल्ली में है, ठीक है, लेकिन कंफ्यूज नहीं होना है, ताजमहल आगरा में है, ठीक है। आप किसी भी आदमी से आप जाकर के कहीं भी पूछ सकते हो, किसी से भी पूछ लेना है एक बार ट्राई के लिए कि ताजमहल देखे हो, तो बोलेगा नहीं। आप जानते हो ताजमहल कहाँ है, तो बोलेगा हाँ, तो कहाँ है, तो दिल्ली बोल देगा, ठीक है। लेकिन दिल्ली नहीं स्टूडेंट्स, आगरा में है, ठीक है। आगरा कहाँ है? यूपी में है, याद रखिएगा इसे, यूपी में आगरा है। तो आप राज्य का नाम जाकर के पूछेगा ताजमहल कहाँ पे है, किस राज्य में, तो बोलेगा दिल्ली में है, ठीक है, लेकिन दिल्ली नहीं यूपी राज्य में है, ठीक है।
चलिए अगला है फ्रेंड्स, अगला क्या है देखिए, अगला है कि आज़ाद हिंद फौज की स्थापना किसने की थी, यानी कहाँ पे की थी, तो सिंगापुर में की थी, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? शिक्षक दिवस सबको पता होगा, पाँच सितंबर को मनाया जाता है शिक्षक दिवस, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, खेल दिवस कब मनाया जाता है? खेल दिवस उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। अगला है, किसके जन्म दिवस को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो मेजर ध्यानचंद्र के जन्म दिवस पे जो है फ्रेंड्स खेल दिवस मनाया जाता है और खेल दिवस उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। अगला है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो पाँच जून को मनाया जाता है। करो या मरो का नारा किसने दिया था? गांधी जी ने दिया था। जय हिंद का नारा सुभाष चंद्र बोस ने दिया था और दिल्ली चलो का नारा भी सुभाष चंद्र बोस ने ही दिया था, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। अगला है फ्रेंड्स कि इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो भगत सिंह ने दिया था, ठीक है। अगला है, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, यह नारा किसने दिया था फ्रेंड्स? नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। अगला फ्रेंड्स, आराम हराम है का नारा किसने दिया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दिया था, ठीक है फ्रेंड्स, पंडित जवाहरलाल नेहरू। अगला फ्रेंड्स कि जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? लाल बहादुर शास्त्री ने दिया था, ठीक है। लाल बहादुर शास्त्री ने जो है जय जवान जय किसान का नारा दिया था। अगला फ्रेंड्स, मारो फिरंगी को, यह नारा किसने दिया था? मंगल पांडे ने ये नारा दिया था कि मारो फिरंगी को। अगला फ्रेंड्स, सरफरोशी की तमन्ना, ठीक है, अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है, का नारा किसने दिया था? राम प्रसाद बिस्मिल ने दिया था। बहुत ही झक्कास लाइन है फ्रेंड्स कि सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। तो इसका नारा जो फ्रेंड्स राम प्रसाद बिस्मिल ने दिया था, जो कि बहुत ही अच्छा है। अगला फ्रेंड्स कि भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? ये बहुत बार पूछा गया है, इसे आप लोग इग्नोर इग्नोर मत कीजिएगा कि भारत का नेपोलियन किसे कहा गया है, तो समुद्रगुप्त को कहा जाता है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, अगला है आ, सती प्रथा के अंत में सबसे अधिक प्रयास किस समाज सुधारक का रहा है? तो राजा राम मोहन का राय का जो है इसमें बहुत बड़ा हाथ रहा है सती प्रथा को अंत करने में, ठीक है, खत्म करने में। अगला है फ्रेंड्स, रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने किया था, ठीक है। अगला है, महात्मा गांधी का जन्म दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो दो अक्टूबर को मनाया जाता है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, महात्मा गांधी का पूरा नाम क्या है? तो मोहनदास करमचंद गांधी जो है इनका जो है पूरा नाम है, किसका? मोहन महात्मा गांधी का। अगला है फ्रेंड्स, महात्मा जी यानी कि महात्मा गांधी जी जो है महात्मा की उपाधि किस किसने दी थी? तो महात्मा की उपाधि जो है गांधी जी को रविंद्रनाथ टैगोर ने दिया था। याद रखिएगा, रविंद्रनाथ टैगोर ने ही महात्मा यानी गांधी जी को महात्मा की उपाधि दी थी, तभी से जो है गांधी जी को महात्मा गांधी के नाम से जानने जाने जाना जाने लगा, ठीक है। अगला फ्रेंड्स कि माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ पुस्तक के लेखक कौन है? तो महात्मा गांधी है, बिल्कुल। चलिए अगला देख लेते हैं फ्रेंड्स।
अगला है फ्रेंड्स कि भारत का सर्वोच्च जो नागरिक सम्मान होता है वो कौन सा होता है? भारत रत्न होता है। अगला है फ्रेंड्स, फिल्म के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च भारतीय पुरस्कार कौन सा है? फिल्म के क्षेत्र में जो सर्वोच्च पुरस्कार दिया जाता है फ्रेंड्स वो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार है, जो कि फिल्म क्षेत्र के जो है फ्रेंड्स वो सर्वोच्च भारतीय पुरस्कार कहलाता है, ठीक है। अगला फ्रेंड्स, भारत का सर्वोच्च वीरता पदक का नाम बताएं तो भारत का जो सर्व-, सर्वोच्च में वीर पदक होता है फ्रेंड्स, वीर वाला, वो होता है परमवीर चक्र, ठीक है। और भारत का जो सर्वोच्च नागरिक का जो सम्मान के लिए जो पदक होता है फ्रेंड्स वो भारत रत्न होता है, ठीक है। इस, इन सब में आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है फ्रेंड्स, ठीक है। जब नागरिक की बात की जाए कि सर्वोच्च जो है नागरिक सम्मान के लिए कौन सा पदक दिया जाता है सर्वोच्च नागरिक सम्मान के लिए, तो भारत रत्न दिया जाता है। और फिल्म क्षेत्र में सबसे बड़ा जो पुरस्कार होता है वो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार होता है। और वीरता के लिए जो सबसे पदक, अ, सबसे, अ, सर्वोच्च जो पदक होता है फ्रेंड्स वो होता है परमवीर चक्र, वीर के लिए, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि उन्नीस सौ तिरानवे, सॉरी, भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? तो भारत का शेक्सपियर जो है कालिदास को कहा जाता है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, कंप्यूटर का पिता किसे कहा जाता है? बिल्कुल ये चार्ल्स बेबेज को कहा जाता है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, एग्जाम में। अगला फ्रेंड्स, अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो यूरी गागरिन थे अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम व्यक्ति, जो कि रूस की, रूस के थे। अगला है फ्रेंड्स, चंद्रमा पर कदम रखने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? तो नील आर्मस्ट्रांग था, ठीक है, नील आर्मस्ट्रांग था जो कि चंद्रमा पर सबसे पहले कदम रखा था। अगला फ्रेंड्स, अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय राकेश शर्मा। चंद्रमा पर प-, प-, कदम रखने वाले पहले व्यक्ति नील आर्मस्ट्रांग। अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? Yuri Gagarin. तीनों को अच्छे से याद कर लीजिए। चलिए जल्दी जल्दी एक बार फिर से देख लेते हैं। अंतरिक्ष के बारे में कहा जाएगा फ्रेंड्स कि अंतरिक्ष में सबसे पहले कौन गया था? तो यूरी गागरिन। चंद्रमा पर सबसे पहले कौन कदम रखा था? तो नील आर्मस्ट्रांग। अंतरिक्ष जाने वाला प्रथम भारतीय कौन था? तो राकेश शर्मा, ठीक है। भारतीय, भारत के बारे में पूछा जाए तो अंतरिक्ष में सबसे पहले राकेश शर्मा गया था, और विश्व स्तर पे पूछा जाए तो सबसे पहले यूरी गागरिन गया था, और चंद्रमा पर सबसे पहले कौन गया था? तो नील आर्मस्ट्रांग गया था, ठीक है, बिल्कुल। अगला फ्रेंड्स, उन, अ, प्रथम भारतीय उपग्रह का नाम क्या है और इसे कब छोड़ा गया? तो आर्यभट्ट है प्रथम भारतीय उपग्रह का नाम, जो कि सन 1975 में छोड़ा गया था। अगला फ्रेंड्स, संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव कौन है? तो बान की मून है, ठीक है। अगला फ्रेंड्स, अभी फिलहाल चेंज हो गए होंगे फ्रेंड्स, ठीक है, इसे आप चेक कर लेना। अगला फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो 8 मार्च को मनाया जाता है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि घोंगा सॉरी घेंगा रोग किसकी कमी से होती है? तो आयोडीन की कमी से घेंगा रोग होती है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि कौन सी ग्रंथि इंसुलिन स्रावित करती है? तो कौन सी ग्रंथि? अग्नाशय जो है फ्रेंड्स इंसुलिन जो है स्रावित करती है। अगला है डुरंड कप का संबंध किस खेल से है? फुटबॉल, फुटबॉल से है। ये बार बार पूछा जाता है फ्रेंड्स कि डुरंड कप जो है कौन से खेल से संबंधित पुरस्कार है? तो डुरंड कप जो है फुटबॉल से है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि भारत का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? तो हीराकुंड बांध जो है भारत का सबसे बड़ा बांध है। अगला है संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भारतीय भाषाओं की मान्यता दी गई है? बाईस। आपको फ्रेंड्स अब एक एक बार पूछा जाएगा, यानी कि आपको फंसाने के लिए पूछा जाएगा कि हिंदी भाषा को छोड़कर, हिंदी भाषा को छोड़कर संविधान के आठवीं अनुसूची में कितनी भारतीय भाषाओं को मान्यता दी गई है? हिंदी भाषा को छोड़कर, तो टोटल हो जाएगा इक्कीस, और हिंदी जब जुड़ जाता है तो टोटल हो जाता है बाईस। इसे याद रखिएगा, ये बहुत बार पूछा गया फंसाने के लिए, ठीक है, कि हिंदी भाषा को छोड़कर संविधान की आठवीं सूची में कितनी भारतीय भाषाओं को मान्यता दी गई है, तो आपको टिक करके आना है इक्कीस, क्योंकि हिंदी पे, हिंदी को वहाँ पे छोड़ देना है, ठीक है। जब बोलेगा हिंदी को लगा करके या टोटल पूछेगा तो बाईस बताना है, ठीक है। अब क्लियर हो गया फ्रेंड्स। चलिए अगला है फ्रेंड्स कि चीन की मुद्रा कौन सी है? तो युआन है। चीन की मुद्रा कौन सी है? तो युआन है, ठीक है। कभी कभी रॉनबिन भी आ जाता है फ्रेंड्स, तो युआन छोड़ करके, ठीक है, दोनों को याद रखिएगा। अगला फ्रेंड्स, रेड क्रॉस के संस्थापक कौन है? तो रेड क्रॉस के संस्थापक हेनरी डुनांट है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि हीमोग्लोबिन की कमी से होने वाला कौन सा रोग है? एनीमिया, ठीक है, एनीमिया, हीमोग्लोबिन यानी कि खून की कमी से होने वाला रोग एनीमिया होता है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को अब यहीं हम लोग समाप्त करेंगे, और जैसा कि आप लोग जानते हैं मैं हज़ार क्वेश्चंस का सेट कराने वाला हूँ, ठीक है, सौ सौ क्वेश्चंस का। उसके बाद मैं एक बार हज़ार क्वेश्चंस का को ऐड करके बना दूंगा, जो कि दो तीन घंटे का होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप लोगों को वीडियो कैसा लगा एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट जरूर करें, अच्छा लगा हो तो दिल से एक लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए, क्योंकि आप लोगों के लिए मैं बहुत मेहनत कर रहा हूँ। तो आप लोग भी एक लाइक शेयर जरूर करके वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कर लीजिए। चलिए आते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।